नमस्कार दोस्तों, Infocus Civil Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, कई सारे लोगों के मन में ये भ्रांति रहती है कि अगर RO ARO की परीक्षा की तैयारी करनी है और उसमें हमें जीएस का पोर्शन तैयार करना है, तो अगर हम उसमें Lucent कर लेते हैं तो हमारा काम चल जाएगा, उससे हमारे जीएस के सारे प्रश्न सही हो जाएंगे। या फिर अगर हम ghatnachakra कर लेते हैं तो उससे हम जीएस में अपना कट ऑफ पार कर ले जाएंगे। या फिर एनसीईआरटी इसमें हेल्पफुल होगी कि नहीं, इसको लेके भी तमाम डाउट्स रहते हैं लोगों के मन में। और ये भ्रांतियां अमूमन उन लोगों के मन में होती हैं जो कि आमतौर पर फ्रेशर्स होते हैं, क्योंकि वो इतने ज़्यादा प्रीवियस ईयर पेपर से कुछ एनालिसिस करते नहीं हैं या फिर उन्होंने कोई ऐसा पेपर दिया नहीं है, तो इस वजह से उनके मन में कहीं ना कहीं ये डाउट रहता है कि भाई कौन सी बुक करें, और इतनी ज़्यादा बुक्स करने से अच्छा है कि अपना एक ये सिंपल सी बुक दिख रही है तो उसमें वो जो है लग जाते हैं। या फिर फ्रेशर्स ना हो कि अगर ssc वगैरह की या अन्य किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं और वो अगर इस एग्ज़ाम के लिए अपीयर होना चाहते हैं तो उनको भी ये लगता है कि भाई Lucent जो है हम उसमें पढ़ते रहें तो उससे क्या यहाँ पे भी काम चल जाएगा। और ऐसे में वो सर्च करते हैं इधर उधर यूट्यूब चैनल पे या इधर उधर कहीं किसी ऐसे सीनियर से पूछते हैं जो हो सकता है वो खुद भी अपने लाइफ में कभी कोई एग्ज़ाम का प्री भी ना निकाल पाए हों, उनसे जो है वो पूछने चले जाते हैं और वो भी बोल देते हैं कि हाँ इससे कर लो। या फिर यूट्यूब चैनल पे अपने व्यूज बढ़ाने के लिए लोग बोल देते हैं कि बस इस एक किताब को कर लो आरो पार, ऐसे करके वो अपना टैगलाइन बना देते हैं, थंबनेल बना देते हैं और बच्चे जो है उससे अट्रैक्ट हो जाते हैं। इस चक्कर में वो वही एक बुक पढ़ के चले जाते हैं और फिर उसके बाद रोते हैं कि भाई ऐसा क्या। आज मैं उसी भ्रांति को दूर करने के लिए आया हूँ। देखिए, आप अगर एक गजटेड ऑफिसर की पोस्ट लेना चाहते हैं, एक अड़तालीस सौ ग्रेड पे की पोस्ट लेना चाहते हैं, तो आपको उसके लिए मेहनत तो करनी होगी। बिना मेहनत के आप जो है इस परीक्षा में नहीं पास कर सकते हैं, ये आप मान के चलिए। तो अब यहाँ पर Lucent जो है वो देखिए, अब मैं इन तीनों बुक्स के बारे में आपको जनरल एक डिस्कशन कर देता हूँ, जिससे कि आपको खुद समझ में आ जाएगा कि हमें कौन सी बुक पढ़नी चाहिए, और बल्कि मैं क्लियर कट आपको सजेस्ट भी कर दूंगा। देखिए, सबसे पहली बात कि Lucent, Lucent देखिए आपने खुद भी ये देखा होगा, एनालाइज किया होगा कि जो Lucent वाली बुक है ये बेसिकली वन लाइनर फैक्ट्स उसमें दिए हुए हैं। मतलब कोई वो कॉन्सेप्ट नहीं बताती है, वो वन लाइन में एक बस ये बता देती है कि हाँ अठारह सौ सत्तावन का युद्ध इतने तारीख से शुरू हुआ, वहां पर एक ये मंगल पांडे ये था, ये बस बता दिया सीधा सीधा, कुछ भूमिका बनाई नहीं कि क्यों ऐसा हुआ, क्या हुआ, कहाँ से कैसे ये सुगबुगाहट हो रही थी क्रांति की, ये सारी चीजें कुछ बताएगी नहीं। ठीक है, तो कॉन्सेप्ट ना बता के सिर्फ वन लाइनर बता देती है, सीधा सीधा फैक्ट पे फोकस करती है। और चूंकि उससे प्रश्न जो है वो बहुत ज़्यादा पूछे भी जाते हैं, मतलब काफ़ी सारे प्रश्न यहाँ से मिल भी जाते हैं अलग अलग परीक्षाओं में, तो इसलिए इसमें बच्चों का विश्वास भी बना हुआ है।
अगर मुझसे पूछा जाए तो मेरा भी यही मानना है कि Lucent एक बहुत बेहतरीन बुक है, बहुत ही अच्छी बुक है। मैं उसमें कभी भी ये नहीं कहता, कुछ एक मतलब कहीं पे बुक्स में कुछ गलतियां होती हैं, वो हर एक बुक्स में होती हैं। वो Lucent के बारे में कुछ लोग आलोचना करने के लिए कह देते हैं कि नहीं इसमें बहुत गलतियां हैं, ऐसा नहीं है। इससे ज़्यादा ज़्यादा बुक्स कई अच्छी अच्छी बुक्स में भी हैं इससे ज़्यादा ज़्यादा गलतियां, परंतु Lucent काफ़ी अच्छी बुक है। लेकिन ये तब अच्छी है जबकि आप स्टैंडर्ड बुक्स जो आपकी होती हैं, स्टैंडर्ड बुक्स का मतलब जो अलग अलग सब्जेक्ट के लिए आप जो भी बुक्स पढ़ते हैं उसकी मैं बात कर रहा हूँ। इससे संबंधित वीडियो मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पे डाल दिया हुआ है, इसका एक लिंक भी आपको शेयर कर दूंगा इसी डिस्क्रिप्शन में। ये देखिए बुक लिस्ट वाला जो बुक लिस्ट में मैंने ये बताया है कि हर विषय की क्या क्या स्टैंडर्ड बुक्स हो सकती हैं। उस स्टैंडर्ड बुक्स को जब आप पढ़ लेते हैं उससे आपके कॉन्सेप्ट्स डेवलप हो जाते हैं, उसके बाद आप Lucent पढ़िए तब ये बहुत अच्छा काम करेगी। यहाँ पर इसी बात को मैंने लिख भी दिया है कि वन लाइनर फैक्ट्स होते हैं। वन लाइनर फैक्ट्स देखिए लिखना बहुत आसान होता है, इसलिए Lucent आपको बुक पतली दिखेगी, ठीक है। और वो जितना आसान, मान लीजिए आप उसको तीस दिन में पढ़ लिए, भाई पतली बुक है आप उसको तीस दिन में पढ़ लेंगे, लेकिन वो वन लाइनर होने की वजह से वो तीस दिन में आपके दिमाग से गायब भी हो जाएगी, क्योंकि आप वहां पे कोई कॉन्सेप्ट नहीं सीखते हैं, आप केवल उस चीज को रट रहे हैं। तो जब ऑप्शन आता है दोनों मतलब चार ऑप्शन क्लोज में आते हैं, तो फिर आपको लगता है कि हाँ ये भी सही होता है, ये भी सही हो सकता है, तो ऐसे करके आप बहुत कंफ्यूज भी हो जाते हैं, आपके दिमाग से वो सारी चीज़ें उतर जाती हैं। तो वहाँ पर आपको ज़रूरी है कि कोई ना कोई आप कॉन्सेप्ट आपके मन में हो जिससे कि आप एक एजुकेटेड गेस कर सकें कि इसमें जो है ये तो हो नहीं सकता, ये तो हो नहीं सकता, अच्छा उस समय में ये था, ये था, ऐसे करके आप कुछ भी उसमें लिंक बैठा के, अगर रटना ही है तो उस तरीके से लिंक बैठाएं, तो वो जो है आपकी स्टैंडर्ड बुक्स वो काम करती हैं। यहाँ पर Lucent जो है वो बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हमारे हिसाब से नहीं है। वो बेनिफिशियल कब है? जबकि आप इसको supplement with standard books for last time revision. इसको हमेशा आप रखिए लास्ट टाइम रिवीजन के लिए, कि मतलब आप जब सारी चीज़ें पढ़ चुके हैं, आप जो है स्टैंडर्ड बुक्स सारी पढ़ चुके हैं, उससे आपके कॉन्सेप्ट मजबूत हो गए हैं, उसको आपने रिवाइज भी कर लिया, तो लास्ट के थ्री फोर डेज में आप इसको जो है Lucent आपकी पहले ही से अंडरलाइंड हो, उसको बस आप सीधा अंडरलाइंड वाली चीज़ें या फिर हाईलाइटेड चीज़ें ही उसको केवल पढ़ लें। तो Lucent का वो अगर आप यूज करेंगे तो वो आपके लिए सबसे बेहतरीन होगा, ना कि आप ये सोचें कि केवल एक Lucent को ही कई बार पढ़ लें तो वहाँ आरओ में हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है, ये मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ। दूसरी बात कि आते हैं ghatnachakra पे, तो देखिए ghatnachakra जो है वो ऐसी बुक है जो अगर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग का कोई भी एग्जाम हो रहा है, बल्कि हम कहें कि उत्तर प्रदेश का कोई भी एग्जाम हो रहा है तो उसमें ghatnachakra की बुक बहुत यूजफुल होती है। और यहाँ पर जब हम ghatnachakra बोल रहे हैं तो ghatnachakra का मतलब पूर्वावलोकन से है कि मतलब प्रीवियस ईयर जो प्रश्न हैं उनसे उन पे बात हो रही है। तो उनके बारे में भी कई लोग ऐसी भ्रांतियां फैलाते हैं कि बस केवल इसी पढ़ लो हो जाएगा, परंतु ऐसा नहीं है। आप प्रीवियस ईयर प्रश्नों का जो है भूमिका यूपीपीएससी के जितने भी एग्जाम्स होते हैं उनमें एक समय तक बहुत ज़्यादा थी, मतलब पिछले ईयर के प्रश्नों को 70% जो है वो रिपीट कर दिया जाता था आपके पेपर्स में, और ये तकरीबन चला आपका 2017 तक। 2017-18 तक जो भी एग्जाम्स हुए हैं उनमें आप देखेंगे तो 2017 वाले एग्जाम में पता चला उसके पीछे के 8-10 सालों के पेपर में से ही 70% प्रश्न डाल दिए, लेकिन उसके बाद से पैटर्न चेंज हुआ है। इसी वजह से यही कारण है कि आपको देखने को मिला होगा कि जो अब आरओ का एग्जाम हो रहा है वो बहुत टफ हो रहा है, क्योंकि वहां पर रिपीटेड प्रश्नों की संख्या बहुत कम हो गई है। तो ऐसे में आप समझ लीजिए कि ghatnachakra की बुक्स अब आपका एकमात्र जो सॉल्यूशन होता था, वन स्टॉप सॉल्यूशन होता था, अब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसलिए कई लोग मजाक में कह भी देते हैं कि ghatnachakra अब दुर्घटना चक्र हो गई है, पर ऐसा भी नहीं है। ghatnachakra वास्तव में अभी भी बहुत हेल्पफुल बुक है, लेकिन कब है कि जब आप स्टैंडर्ड बुक्स के साथ साथ उसको पढ़ते हुए चलें। मतलब ये तो हो गया स्टैंडर्ड बुक्स के साथ लास्ट टाइम में रिवाइज करने के लिए, और ये हो गया स्टैंडर्ड बुक्स के साथ में। मान लीजिए कि आप पॉलिटी पढ़ रहे हैं, आपने पॉलिटी के दो चैप्टर कर लिए हैं, मान लीजिए प्रस्तावना वाला चैप्टर आपने कर लिया, उसको तुरंत आप जो है ghatnachakra से भी कर लीजिए, देख लीजिए कि उसमें कैसे कैसे प्रश्न आते हैं, क्या क्या ghatnachakra पूर्वावलोकन से। इस प्रकार से जब आप ghatnachakra का प्रयोग करेंगे तो ये बहुत अच्छा इसका यूजफुल होगा, क्योंकि इसे पढ़ना तो देखिए बहुत ज़रूरी है, पढ़ना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि पढ़ने से ही आपको जो है तैयारी की दिशा पता चलती है। अगर मान लीजिए आपके पास कोई भी टीचर या गाइड कोई भी नहीं है ऐसा जो आपको गाइडेंस प्रोवाइड कर सके, जेन्युइन गाइडेंस, तो आप खुद से भी एनालाइज कर सकते हैं कि भैया इस चैप्टर से इस पोर्शन से ज़्यादा प्रश्न आ रहे हैं तो मतलब ये पोर्शन इंपॉर्टेंट हो गया। तो आप जब इसको पढ़ते रहेंगे तो आपका ध्यान अल्टीमेट ऑटोमेटिकली जो है वहां पर चला ही जाएगा, उस पोर्शन पर चला ही जाएगा। तो इसलिए पढ़ना तो जरूरी है, आप इसके बिना एग्जाम निकाल लें थोड़ा सा मुश्किल होता है। ठीक है, आप ghatnachakra ना लेके आप यूथ प्रकाशन मंथन कोई भी ले लीजिए, लेकिन प्रीवियस ईयर्स के प्रश्नों का एक अच्छा जो है अवलोकन करना बहुत ज़रूरी रहता है। तो इसको आप कीजिए स्टैंडर्ड बुक्स के साथ में, मगर ऐसा ना कीजिए कि केवल जो है Lucent पढ़ के चले जाइए या फिर केवल आप ghatnachakra पढ़ के चले जाइए। ठीक है, उसके बाद देखिए कुछ एक कमेंट्स हमारे चैनल पे ऐसे भी आए जिनमें कि ये पूछा गया कि एनसीईआरटी पढ़ना जो है वो कितना ज़रूरी है आरओ के एग्जाम के लिए।
देखिए एनसीईआरटी का जो नेचर है वो प्योरली वो कॉन्सेप्ट बिल्डिंग का होता है। एनसीईआरटी जो है वो आपके कॉन्सेप्ट्स बनाने में बहुत मदद करते हैं और जैसा कि उससे जो है कॉन्सेप्ट तो अच्छे हो जाते हैं, परंतु उनमें फैक्ट्स की मात्रा जो है वो बहुत कम रहती है। मतलब फैक्ट्स जो आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं वो वहाँ पर डायरेक्ट नहीं मिलते हैं। एक तो उसके लिए आपको बहुत जद्दोजहद करनी पड़ेगी उन फैक्ट्स को छांटने के लिए। दूसरी बात कि आपको जो है वो फैक्ट्स भी सारे नहीं मिल पाएंगे, आपको जो है वो फिर मतलब एक कंप्लीट आपका फैक्चुअल तैयारी जो है वो नहीं हो पाएगी वहाँ पे। तो इसलिए वहाँ पर भी आपको ज़रूरी हो जाएगा कि उसके साथ में आप बुक्स पढ़ें ही। मतलब एनसीईआरटी से आप कॉन्सेप्ट तो बिल्ड कर सकते हैं, लेकिन उसके साथ में आपको बुक्स पढ़ना फिर भी ज़रूरी है, ताकि आप जो है वो पेपर के हिसाब से आप सोचिए कि ये जो एनसीईआरटी है वो बेसिकली लिखी जाती है बच्चों के लिए, मतलब जो सिक्स सेवन एट नाइन के बच्चे हैं तो वो उनका कॉन्सेप्ट बिल्डिंग करा देती है। वो आपके लिए नहीं लिखी जा रही है कि आपके आरओ के एग्जाम में क्या पूछा जाएगा वो लिख दें, वैसा बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन हाँ, कॉन्सेप्ट बिल्ड करती है, परंतु उसके साथ में आपको और बुक्स पढ़ना जरूरी हो जाता है। जब आप जो स्टैंडर्ड बुक्स पढ़ते हैं उससे आपकी आरओ की तैयारी या फिर यूपीएससी कोई भी तैयारी हो वो बेहतर हो जाती है। तो एनसीईआरटी, अब देखिए ये तो बात सही है कि एनसीईआरटी का मुकाबला नहीं है कॉन्सेप्ट बिल्डिंग में, परंतु यहाँ पर अगर आप समझिए कि जो आपका परीक्षा होनी है वो लगभग आपके उसमें जो है छः सात महीने ही बाकी हैं। अब अगर आप इसको करते हैं तो आपके पास तकरीबन जो है तीन महीने जो है वो इसमें एनसीईआरटी में लग ही जाएंगे, ढाई से तीन महीने कम से कम लगेंगे ही लगेंगे अगर आप एनसीईआरटी पहली बार कर रहे हैं तो। तो देखिए अब इसमें आप तीन महीने इसमें लगाइए, फिर उसके बाद जब आप स्टैंडर्ड बुक्स करेंगे तो उसमें अपने आप में जो है चार पाँच महीने लग जाएंगे। तो आपके पास यहाँ पर यह तरीका थोड़ा सा फेल कर जा रहा है, ठीक है। तो इसमें हमारा यही कहना है कि अगर आप केवल आरओ की तैयारी करना चाहते हैं, आप इसमें जो है श्योर शॉट इसमें सिलेक्शन लेना चाहते हो, केवल आरओ पे स्टिक रहना चाहते हैं, तो आप डायरेक्ट स्टडी स्टैंडर्ड बुक्स ही पढ़िए। आपको एनसीईआरटी स्किप कर दीजिए, सीधा स्टैंडर्ड बुक्स पढ़िए। और इसमें जो है बेसिकली आजकल जो भी स्टैंडर्ड बुक्स पढ़ाई जा रही हैं या फिर जो भी स्टैंडर्ड बुक्स आती हैं वो सब में एनसीईआरटी का काफ़ी हद तक पोर्शन पहले से ही कवर रहता है। वो सभी में काफ़ी हद तक पोर्शन वो पहले से ही एनसीईआरटी कवर कर देते हैं, क्योंकि एनसीईआरटी की महत्ता इतनी ज़्यादा है कि आजकल लोग बल्कि अपनी अपनी बुक्स पे ऊपर लिखवाने भी लगे हैं कि एनसीईआरटी सार, एनसीईआरटी सार। इवन लोग जब क्लास भी लेते हैं यूट्यूब या फिर कहीं कोचिंग में तो वो भी लिखा देते हैं कि एनसीईआरटी आधारित। तो आजकल उसका महत्व बहुत ज़्यादा हो गया इसीलिए।
ठीक है, तो आप अगर आरओ की केवल तैयारी करना चाहते हैं, डायरेक्ट जो है स्टैंडर्ड बुक्स को फॉलो कीजिए और उसमें आपकी एनसीईआरटी भी काफ़ी हद तक कवर हो जाएगी। लेकिन अगर आप फ्रेशर हैं और आप चाहते हैं कि हम जो है हमारा मेन फोकस तो यूपीएससी या स्टेट पीसीएस या इन सब पे है, मगर ये आरओ की वैकेंसी आई हुई है तो लाओ इसको भी देख लेते हैं, मगर मेन हमारा फोकस जो है उधर है या फिर हमें उस तैयारी पे ज़्यादा ध्यान देना है, तो फिर आप एनसीईआरटी कीजिए और उसके साथ में आप स्टैंडर्ड बुक्स भी पढ़िए और कोशिश कीजिए, फिर आपको अतिरिक्त मेहनत करनी होगी, कोशिश कीजिए कि आप एनसीईआरटी के साथ साथ उसे कैसे भी कंप्लीट करने की कोशिश करें। तो ये आपका एक सारी बुक्स के बारे में मैंने आपको डिस्क्रिप्शन दे दिया और लगभग समझा दिया कि किसका क्या रोल है। Lucent एक सार में अगर कहें, कंक्लूड करें इसको, तो Lucent आप तब पढ़िए जबकि आपका स्टैंडर्ड बुक्स पढ़ने के बाद पेपर के टाइम पे लास्ट टाइम रिवीजन करना है, तब आप जो है इसको पढ़िए Lucent को। ghatnachakra आप तब पढ़िए जबकि आप स्टैंडर्ड बुक्स पढ़ रहे हैं, उसके साथ साथ में पढ़ते चलिए। और वही एनसीईआरटी जो है वो आप कब करेंगे कि आपको अगर केवल यूपीएससी या स्टेट पीएससी फोकस करना है तो कीजिए, मगर अभी अगर केवल आरओ फोकस करना है तो रहने दीजिए। ठीक है, ये मतलब मेरी सलाह है, आप लोगों की सलाह इससे डिफरेंट भी हो सकती है, पर मेरी जितनी समझ है उससे मैंने बताने की कोशिश की है और उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।